आप सभी का बहुत ही ज़्यादा स्वागत है आपके अपने channel shine award with RG में। इस वीडियो में हम लोग जो है आपका जो क्लास ट्वेल्व में नागरिक शास्त्र है उसका चैप्टर वन जो कि है शीत युद्ध का दौर, इसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं। इस चैप्टर के जितने भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट अति लघु उत्तरीय प्रश्न हैं वो हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं इस चैप्टर से आपके एग्जाम में वो हम लोग सारे के सारे इसमें देखने वाले हैं और बहुत ही ईजी लैंग्वेज में देखने वाले हैं ताकि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन है वो है शीत युद्ध का क्या अर्थ है। तो हमारा जो चैप्टर नाम है उसी का नाम ही है शीत युद्ध। तो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे शीत युद्ध का अर्थ क्या होता है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग ने हेडिंग डाल दी शीत युद्ध का अर्थ। तो देख लेते हैं, अमेरिका और सोवियत संघ के बीच शंका, भय, ईर्ष्या पर आधारित वाद विवादों, पत्र पत्रिकाओं, रेडियो प्रसारणों, कूटनीतियों, चालों तथा सैनिक शक्ति के प्रसार के द्वारा लड़े जाने वाले स्थायी युद्ध को शीत युद्ध कहा जाता है। तो क्या हुआ था, जो अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में जो शंका, भय, ईर्ष्या, विवादों और बहुत सारे कारणों की वजह से जो युद्ध हुए थे, जो युद्ध लड़े गए थे, उन्हीं को क्या कहा गया था, शीत युद्ध कहा गया था। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ये बहुत ही ईजी था और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, अपरोध या रोक और संतुलन का तर्क किसे कहा गया है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। अपरोध का तर्क, यदि कोई शत्रु पर आक्रमण करके उसके परमाणु हथियारों को नाकाम करने की कोशिश करता है तब भी दूसरे के पास उसे बर्बाद करने के लायक हथियार बच जाएं, इसे अपरोध तर्क कहते हैं। जैसे कि दो देश हैं मान लीजिए, तो जैसे पहला वाला देश दूसरे वाले देश के पास उन्होंने देखा बहुत सारे हथियार हैं, परमाणु बम है, तो वो उसे नष्ट करने का प्रयास करता है, परंतु नष्ट करने के बावजूद भी उसके पास इतने हथियार बच जाएं कि वो उस देश को नष्ट कर सकता है या उससे जो है उसको बर्बाद कर सकता है। तो ऐसी स्थिति को रोक या संतुलन या अपरोध कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शीत युद्ध शुरू होने का मूल कारण क्या था। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तो शीत युद्ध शुरू होने का मूल कारण यहाँ पे हम लोग हेडिंग डालेंगे, उसके लिखेंगे परस्पर विरोधी खेमों की समझ में यह बात थी कि प्रत्यक्ष युद्ध खतरों से परिपूर्ण है क्योंकि दोनों पक्षों को भारी नुकसान की प्रबल संभावनाएं थी। इसमें वास्तविक विजेता का निर्धारण सरल कार्य न था। यदि एक गुट अपने शत्रु पर हमला करके उसके परिणाम हथियारों को नाकाम करने का प्रयास करता तब भी दूसरे गुट के पास उसे बर्बाद करने लायक अस्त्र बच जाते। यही कारण था कि तीसरा युद्ध विश्व युद्ध न होकर वो शीत युद्ध की स्थिति बन गया था। जैसे कि जो अमेरिका और सोवियत संघ के बीच जब लड़ाई वगैरह हो रही थी तो वहाँ पे क्या था, पहले उन लोगों ने सोचा कि दोनों के पास, दोनों ही के पास बहुत ज़्यादा शस्त्र वगैरह था, दोनों को इसके पास इतनी क्षमता थी कि वे एक दूसरे को नष्ट कर सके। इसीलिए इस स्थिति को ध्यान में रखते हुए उन्होंने तीसरा विश्व युद्ध न करके जो है वहाँ पर शीत युद्ध की स्थिति बन गई थी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा शीत युद्ध के दायरे में आपका क्या अभिप्राय है? कोई एक उदाहरण देके समझाइए। तो चलिए देख लेते हैं। शीत युद्ध का दायरा, शीत युद्ध के दायरे का अभिप्राय ऐसे क्षेत्रों से है जहाँ विरोधी गुटों के विभक्त देशों के मध्य संकट के अवसर आए, युद्ध और अथवा इनके होने की प्रबल संभावनाएँ उत्पन्न हो। बल्कि शीत युद्ध का दायरा क्या होता है, जहाँ पे भी युद्ध की संभावनाएँ हों, जहाँ पर भी युद्ध से देशों के मध्य मतलब कि जो भी वहाँ पे संभावनाएँ बन रही हों, स्थिति बन रही हो, तो वही जो होता है वहाँ पे वो शीत युद्ध का दायरा कहलाएगा। कोरिया, वियतनाम तथा अफगानिस्तान जैसे कुछ क्षेत्रों में व्यापक जनहानि हुई, परंतु विश्व परमाणु युद्ध से बचा रहा। तो जो कोरिया, वियतनाम और अफगानिस्तान जैसे देश थे वहाँ पर इस युद्ध के चलते बहुत सारी हानियाँ हुई थी, पर पर यहाँ पे जो है विश्व परमाणु युद्ध नहीं हुआ था, वो इससे बच गया था। अनेक बार ऐसी परिस्थितियाँ भी बनी जब दोनों महाशक्तियों के मध्य राजनीतिक वार्ताएँ नहीं हुई तथा इसके दोनों के बीच गलतफहमियाँ बढ़ाई। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, शीत युद्ध के किन्हीं दो सैनिक लक्षणों का उल्लेख कीजिए। तो इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। शीत युद्ध के दो सैनिक लक्षण, पहला था नाटो, सीटो, सेटो तथा वर्षा पैक्ट इत्यादि सैन्य संगठन बंधनों का निर्माण करना तथा इसमें आधिकारिक देशों को सम्मिलित करना। तो पहला क्या थी, जैसे ये जो नाटो, सीएटो ये सारी संस्थाएँ हैं, इसका जो है निर्माण कराया गया था, सैन्य गठबंधनों का निर्माण कराया गया था और इसमें अधिकतर देशों को सम्मिलित कराया गया था। सेकंड क्या था, स्थिरीकरण करना तथा अत्यधिक आधुनिक परमाणु मिसाइलों निर्मित करके उन्हें युद्ध के महत्व बिंदुओं पर स्थापित करना। ये थे दो लक्षण। अगर यह चैप्टर जो है आपको तब तक नहीं समझ में आएगा जब तक आप इस चैप्टर को पूरा अच्छे से पढ़ते नहीं हैं। तो ये जो चैप्टर है आपका, इसको अच्छे से रीड करिए, उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर को अगर जो आप करते हैं तो आपको बहुत ही ईजी तरीके से समझ में आ जाएंगे और बहुत ही जल्दी से लर्न भी हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, छोटे देशों में शीत युद्ध के युग की मैत्री संधियों में महाशक्तियों के साथ आपने आपको क्यों जोड़ा, कोई दो कारण बताइए। तो चलिए देख लेते हैं। छोटे देशों ने स्वयं को निम्नलिखित कारणों से महाशक्तियों के साथ जोड़ा था। पहला था, छोटे देश असुरक्षा की भावना से ग्रसित थे, मतलब कि जैसे कि जब दो दो बड़े बड़े देशों में युद्ध हो रहा है तो वहाँ पे छोटे देश सोचते थे कि कहीं मुझ पे भी युद्ध ना हो जाए, तो वो लोग भी जो है उसमें सम्मिलित होने लगे थे। वह स्वयं को बड़ी शक्तियों से जोड़कर स्वयं की सुरक्षा सुनिश्चित करना चाहते थे। कुछ देशों की सोच थी कि यदि वे महाशक्तियों के साथ जुड़ेंगे तो वे अपनी सुरक्षा हेतु तो अधिक सैन्य व्यय नहीं करना होगा और प्राकृतिक आपदाओं के दौरान और प्राकृतिक आपदाओं के दौरान उन्हें आवश्यक सहायता बिना किसी देरी के मिलेगी। तो ये दो कारण थे जिसकी वजह से जो सभी छोटे छोटे देश थे वो जो बड़ी बड़ी महाशक्तियाँ थे उनके साथ सम्मिलित होने लगे थे, उनके गुटों में भाग लेने लगे थे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गुट निरपेक्ष आंदोलन के दो कारण या लक्षण बताइए। तो गुट निरपेक्ष आंदोलन के दो लक्षण क्या हैं? पहला था, गुट निरपेक्ष आंदोलन के सदस्य देश गुटी राजनीतिक से दूर रहते हुए अपनी एक स्वयं स्वतंत्र विदेश नीति रखते थे। दूसरा था, विश्व में महायुद्ध जैसे किसी भी बड़े खतरे पर प्रभावी अंकुश लगाने में गुट निरपेक्षता की नीति कारगर सिद्ध होती है। इसके द्वारा अनेक युद्धों का समाधान किया जा सकता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, गुट निरपेक्षता की किन्हीं दो नवीन प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। तो क्या है इसकी नवीन प्रवृत्तियाँ? पहली है हमारी, वर्तमान में गुटनिरपेक्ष आंदोलन नव उपनिवेशवादी प्रवृत्तियों पर प्रभावी अंकुश लगाने में संलग्न था। मतलब गुटनिरपेक्ष के द्वारा किसी भी युद्ध को रोकने में सहायता मिलती थी और वो अधिकतर ऐसी उसके अंदर ऐसी मतलब की प्रवृत्तियाँ थी जिससे कि वो वहाँ पे अंकुश लगा सकता था। सेकंड है, धीरे धीरे गुटनिरपेक्ष आंदोलन ने एक राजनीतिक आंदोलन से आर्थिक आंदोलन का स्वरूप धारण कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद जो क्वेश्चन है हमारा वो है बांडुंग सम्मेलन क्या था, इसके दो परिणाम लिखे। तो चलिए देख लेते हैं। बांडुंग सम्मेलन सन 1955 में इंडोनेशिया के एक शहर बांडुंग एफ्रो एशियाई सम्मेलन आयोजित किया गया था। तो आपको ये याद रखना है, आपके जो है जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसमें भी पूछ लिया जाता है कि बांडुंग सम्मेलन कब हुआ था। तो कब हुआ था? 1955 में हुआ था, इंडोनेशिया के एक शहर में हुआ था, इसका नाम था बांडुंग, इसीलिए इसको बांडुंग सम्मेलन कहा जाता था, जिसे हम बांडुंग सम्मेलन के नाम से जानते हैं। अब इसके दो परिणाम क्या थे? पहला था अफ्रीका तथा एशिया के नव स्वतंत्र देशों के साथ भारत के निरंतर बढ़ते हुए संपर्कों का यह चरम बिंदु था। और दूसरा क्या था, बांडुंग सम्मेलन के दौरान ही गुट निरपेक्ष आंदोलन की आधारशिला रखी गई थी। आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जो हमारा इसका लास्ट जो क्वेश्चन भी है, वो है शीत युद्ध के दौरान महाशक्तियों के बीच हुई किन्हीं चार मुठभेड़ों का उल्लेख कीजिए। तो जो शीत युद्ध के दौरान जो महाशक्तियों के बीच मुठभेड़ हुई थी उनमें से चार वो जो मुख्य तत्व थे वो क्या थे? पहला था उन सन 1950 से तिरपन का कोरिया युद्ध तथा कोरिया को दो भागों में विभक्त कर दिया गया था। तो जो सन 1950 तक जो कोरिया था वो एक ही देश था, लेकिन इस युद्ध के बाद उसे दो डिवाइड कर दिया था, साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया में। उसके बाद है सेकंड है हमारा सन उन्नीस सौ उनसठ का फ्रांस एवं वियतनाम युद्ध, जिसमें फ्रांसीसी सेना की हार हुई थी। थर्ड है बर्लिन की दीवार का निर्माण हुआ था और फोर्थ है क्यूबा मिसाइल संकट उन्नीस सौ बासठ। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आ गए होंगे। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर जो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी, आपको क्या नहीं समझ में आया। और इसके बाद इसके जो लघु उत्तरीय प्रश्न है, मतलब कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन सभी की वीडियो आएगी अगर जो आप इस वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.